आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Friends, Question पूचा है Who proposed Fluid Mosaic Model to explain Structure and Functions of Plasma Membrane तो Plasma Membrane का Structure and Function ये explain करने के लिए Fluid Mosaic Model जो है वो किनों ने सबके सामने रखा प्रपोस किया तो हमारा Answer है S.J. Singer and G. Nicholson G. Nicholson और इनों ने ये model in 1972 1972 में सबके सामने प्रपोस किया और इनों ने बताया कि किस तरह से Plasma Membrane जो है वो अपना function exhibit करता है अब इस model के बारे में अगर हमें बता ना है तो ये जो model है ये explain करेगा Structure of Plasma Membrane और खास करके ये animal cell के बारे में सबसे पहले इनोंने क्या किया सर्च किया और इसमें क्या क्या प्रेजेंट होगा अगर हम देखते है तो इसमें फॉस्पो लिपीड्स होंगे फॉस्पो लिपीड्स इसी के साथ प्रोटीन cholesterol and carbohydrate इनसे ये plasma membrane हमारा बनेगा और इसका जो nature होता है वो कॉसी fluid nature होता है fluidic nature होता है जिसमें ये जो protein particles या protein जो molecule होते है वो swim करते है तो इस तरह से ये important fluid mosaic model S.J. Singer and G. Nicholson इनोने 1972 में सबके सामने रखा Thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 सुपर